Art is a medium through which we express our feelings and emotions. इसी के चलते, धरमशाला जो की भारतिक अलाकारों के लिए एक अंतराश्ट्रिय मंच का रूप है, में 50 आर्टिस्त ने की Colors of India Art Exhibition Organized. यहां Different Parts of India से आये 50 आर्टिस्त का Art Works शोकेस किया गया, इस आर्ट एक्जिबिशन में बुद्ध और तिब्बत जीवन को दशाया गया, इस एक्जिबिशन में फिल्म Drawing Blood की स्क्रीनिंग भी की गई, जो एक आर्टिस्त की दर्दनाक जीवन का चित्रन करती है, कहानी एक या जंग आत्स और उसके जीवन के संगर्ष, उनके दर्द और बलिदान के आसपास गुंती है, चलिए, अब जानते हैं Drawing Blood मूवी के डारेक्टर नतराज महारशी से, जो कि हैदराबाद से तालुक रखते हैं, कि ये मूवी क्या टार्गेट करती है, जो आठ के बिना, we can't imagine anything. डायलोग्स हर मूवी की जान होते हैं, जिनके बिना फिल्म अधूरी लगती हैं. Drawing Blood मूवी की डायलोग राइटर ने बताया, कि it's a film about showing the other end of an artist's life. और साथ ही उन्होंने ये भी बताया, कि वो ये बिलीव करती हैं, कि हर चीज में आठ होती हैं. We are all about showing the other end and the edgy side of an artist's life. जैसे हम देखते हर एक मुसीब, हर एक इंसान की लाइफ में कुछ ना कुछ struggles होती है, problems होती है, लेकिन हम उसे हाइलाइट नहीं करते बाहर, every successful person has to go through burdens and this is what we try to show about an artist. क्योंकि आर्टर्स की जिम्दिली कापी अलग होती है, उनकी सोच एक completely edgy तरीकी से आगे बड़ती है and it's very difficult to understand that, जो हर एक इंसान नहीं समझ पाता है and I believe हर एक beauty, हर एक nature, हर एक चीज में आर्ट होता है. इस आर्ट exhibition की beautiful paintings को लोगोंने पूरे दिल से enjoy करके अपना दिन spent किया और साथ ही drawing blood की screening का भी लोट फुठाया. अब देखना ये होगा, 90 minutes की movie के सहथ तक एक artist की life को बड़े परदे पर उतार पाती है. धर्मशाला से लखन शर्मा और प्रबजोत कॉर्बावा के लिए हलीन कॉर्टे नाइक निउस. हबरों के साथ बने रहें राद दिन.